इनके बाद राजनीतिक प्रक्रिया क्या होनी चाहिए कॉंग्रेस पार्टी को उस पर बातचीत हुई कानूनी कदमों पर बात नहीं हुई हालांकि हमारे प्रवक्ता और जाने माने वकील अभिशेक सिंग्वी जी ने सभी साथियों को अवगत कराया कानूनी तोर से क्या कदम लिये जाएंगे और उस पर आज अभिशेक सिंग्वी जी ने भी एक प्रेस कांफरेंस की है तो दो गंटे के लिए कानूनी प्रक्रिया पर नहीं बलकि संगठन की ओर से क्या कदम लेने चाहिए उस पर बातचीत हुई कई सुझाव आए अगले तीन चार दिन में आप देखेंगे हमारे संगठन EICC के ओर से PCC की ओर से DCC के ओर से और हमारे जो frontal organization है उनके ओर से क्या प्रतिक्रिया होगी क्या कदम बोलेंगे देश भर में हम ये मुद्दा लेकर जाएंगे कि राहुल गांदी जी को जान बूच कर डिस्क्वालिफाइ कराया गया है क्यूंकि पहले तो वो 2014 से मोधी सरकार के नियत और मोधी सरकार के नीतियों के खिलाफ अपनी आवाज उठाई नोटबंदी के बारे में जी एस्टी के बारे में नीजी करण के बारे में विदेश नीति खास तोर से जो क्लीन चिट प्रदान मंत्री ने दी चीन को जून 2022 को तो 2014 से राहुल गांदी जी अपनी आवाज उठा रहे मोद एक सरकार की नीत और नीतियों के खिलाफ दूसरा कारण ये है कि भारत जोड़ो यात्रा की सफलता से भारती जनता पार्टी गबराई हुई थी परेशानी में थी भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कही प्रयास किये गए भारत जोड़ो यात्रा को राहुल गांदी जी को बदनाम करने के लिए पर वो विफल रहा और भारत जोड़ो यात्रा न केवल कॉंग्रेस के लिए एक संजीवनी बनी बलकि देश भर में एक नहीं उमंग देखने को मिला, नहीं उत्सा देखने को मिला और लोग पैचान गए कि भारत जोड़ो यात्रा हमारे राजनीती के लिए एक परिवर्तनक भारत जोड़ो यात्रा एक इवेंट नहीं था, एक मुव्मेंट बन गया, तीसरा, महत्व पूरुन कारण, जिसके लिए राहुल गांदी जी को जान बूच कर निशाना बनाया गया, क्यूंकि वो लगातार और खास तोर से 7 फेबरिवरी से पार्लिमेंट के अंदर उन्हों अपनी आवाज अडानी घोटाले पर उठाई, पांच तारिक से कॉंग्रेस पार्टी ने रोज तीन सवाल पूचना शुरू किया प्रधान मंत्री से, राहुल गांदी जी ने 7 तारिक को, 7 फेबरिवरी को अपनी भाषन की, हालांकि ज्यादा तर उस भाषन एक्सपंच क किया गया, स्पीकर से, और उसके बाद मैं ग्रह मंत्री का शब्द इस्तिमाल करना चाहता हूँ, जरा क्रोनोलोजी समझे, जरा क्रोनोलोजी समझे, यह हमारे ग्रह मंत्री के शब्द है, और उसी शब्दों के साथ मैं आप को कहना चाहता हूँ, देश को कहना चाहता समझे, February 7 को राहुल गांदी जी की भाषन होती है, लोकसभा में। नौ दिन बाद, नौ दिन बाद, यानि की 16 February को जो complainant है, जिसने शिकायत की थी, इस भाषन के बारे में, इसने आपती चिताई थी, मानहानी का केस दर्ज किया था, वो जो हाई कोट, गुजरात हाई कोट में उन्होंने ही स्टे लिया था, वो स्टे उन्होंने वापस ले लिए.